आज के वीडियो में हम दो बहुत आसान तरीकों से बिल्कुल मार्केट जैसा गुलकन बना करके तियार करेंगे जिसे आप एक बार बना करके सालबर तक इस्टोर करके रख सकते हैं तो नमस्कार पापा मम्मी किचन में आप सभी का स्वागत हैं इसके लिए याप पर मनें 500 ग्राम इस तरह से गुलाब लिये हैं फरवरी से अपरेल के बीच में मार्केट में बहुत ही अच्छे मिलते हैं और सस्ते भी मिलते हैं उस समय आप इस गुलाबों को यूज करके बहुत सारी सीजा बना कर रख सकते हैं तो आज मैं आपको गुलकंद बनाना बताऊची जिसे एक बार आप बना करके रख देंगे तो साल बर भी येße गुलकंड खराब नहीं होता है इस से बहुत तरह की जाने मिठाईने के बाद में आप राली मिठाई हैं इस के बाद में आप सर्बाद भी बना करके पी सकते हैं खीर बना सकते हैं, कुलफी बना सकते हैं, फालवा बना सकते हैं, कुरसनिताप हलौः बना या टूइँ, तो तो इसका इंदर न Tibet हमनेकशिक इंगा फ्लिवर सीबना दाथे हैं, उसके एक अचाई आगा दाई निए, जो कहने में बहुत स्पादिष लगती है, बताऊंगी तो आप लाश्ट तक मेरे साथ में बना रहे अभी फिलाल इसे हम साइड़ देते हैं जो गुलाब की पती हमने ली है उसको एक बार साफ कर लेते हैं तो इस तरह से डंटल वगर होते हैं इसको निकाल ले हैं और यह चीज का ध्यान तक जब आप ले फ्रेस गुल से वाब से थैलिया है जो आप लें सुंतर होते हैं खुम तो इसकी बहुत अची हाथ इसकी पत्यां इस तरह से अलग कर ले जो अधकर पत्यूज प्रारो घुलाब कर एंगर सो थो इसको गुलाब शूर अपर मैंने पानी लिया है ऑर बढक्षाण को इसकी तुह एंगां स जो भी कंथा प्राइग वगर ऊज़िए बनाना बताया थे सिर्थम साथ आप इसी हरते हैं चैटिय काफी सौफ्ट फैस्ों दे रही तरह से आप धान के हैं एडा जू अपर प्रोपिल्प की जाधा तीया वह णका यप सकतेहां पर हल्कत सबक्ट정ण सब्हों लिए जाली चाई आपको याद को याद होगा जब मैना बताया था। उसकी पत्योग को मैंने इस निकलने के जरूरत ने हैं ति ज़रूरत ने थी जब गुलकंद बनाते तो इसमें किसी तरह की पानी की मातरा नहीं होनी चाहिए यह लिविवा को इस्की पाषा पतियों को अबे है अब साफ होना चाहिए को ज्टन का ने में था लेंगी जओता को आपके है अद हेगा पतो आप कि लिए इन पत्यों को इस तरह से आप इस तरह से फैला दे इन गुलाब की पत्यों को आपको दूपमे नहीं सुका नहीं रुप में इसका अकलर खलाब जाते हैं जहां तो को से क्या अप फैन चला कर और उसके निचे सुका दे ताप ऐसे भी सुकाएंगे गए अधै अदय करके क्रिस्पी नहीं करना है खाली इसके उपर का मोईस्टर है पानी है वो खतम हो जाना चाहिए मोईस्टर रहेगा तो जो भी हम कुलकंद बढ़ बनाएंगे तो जल्दी खराब हो जाएगा इस दीज का दियान दखें अभी इसको फैल चला करके आदे गंटे के लिए पहल के बीज तक मिलती है पर यह पत्यां के पूरे सालबर मिलती है तो कभी आपका मंद गुलकंद बनाने का करें तो आप फटावड बना करके त्यार कर सकते है यह बहुत ईजी तरीका भी है पर इसका तरीका बनाने का अलग होता है आज में अवही तरीका आपके साथ में सेर क अब सुक्यों पत्यों को दोने के लिए मैंने एक बाउल लिया है इसमें पानी डाल दिया है अब इस तरह से अच्छे से मसल मसल के दूलें वोगी इसके ओपर जोब मिट्टी वगर होगी वो नीचे चली जाएगी पती होती है तो पर तेरती रती है सबी पत्यों कमने सब्सक्राइब्लिस को जितनी शक्र डाल देते हैं इस चीज का दियान दखे ंचाव कानले झाक पत्यों क्वांग मञा लिहता है थल्ती कर दोने के बाद मैं देख पार है पंकुड़े काफी फूल गई है पानी के करने से काफी फूल जाती है पंकुड़े एक अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब यह में गैस को दीरे आच में चालू करेंगे यह मैं तरीका जो आपको बता रही हूं वह जह ठंडी जगह पर लोग परदूप अच्य नहीं आती है वह लोग इस तरह से बना कर के तियार कर सकते हैं यह आपके इदर फ्रेस गुलाब नहीं मिलते हैं उसमें अब इस तरह से बना कर के तियार कर सकते हैं आप देख पारे इसमें भी हलका अलका अबालाने लगए हलका सा अबालाने के बाद में कर देंगे और ठकन लगा करके इसे 20-25 मिंड के लिए रख देंगे बीसे 20-25 मिंड में पंखुडी हमारी बहुत ही अच्छी फूर जाएगे अब इसे रखे होए लगब आदा गंटा हो गया है आदा गंटे में देखिये पूरे अच्छी से पत्या सब भीग गई है सभी पत् कर देंगे तेज आच्मनी पकाएं कभी इस गुलकन का राम यह है कि जल्दी बन के तियार हो जाता है आपके पास सुकी गुलाब की पत्या होनी चाहिए और गुलाब का मुसम होता है उसमें आप अपने घर में भी गुलाब की बत्या को सुका कर करके रख सकते है और पूर अपने करना है थोड़ाए इस इसमें घरा ना चाहिए देगी रस रहना चाहिए तो एकदब सुका आपका अभी कर देंगे तो बाजम थंड होने के बाद में और बीगाडी हो जायेगे तो आमें इसी तरह का बना कर करना थे कहल का जुष इसमें डिख रहा है इसे पार नह अब आप देख पा रहे हैं ठंडा होने के बाद में काफी घड़ा होते हैं जैसे मार्केट में मिलता है उसी तरह से बन करके त्यार हुआ है पहले से आप बहुत ज्यादा घड़ा कर देंगे फिर सुका सुका हो जाएगा फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा और उसका ल अच्छे से सुक कर के तयार हो गई एकदम सुकी सुकी हो गई इसके उपर का मोईस्टर पूरा खतम हो गया अब इसको मिखटा कर लेते हैं और एक बावल के अंदर मिकाल लेते हैं इस तरह से पत्यों के सुका कर कि आप जदी गुलकंद बना कर के तयार करेंगे आपका अब इस गुलाब की पत्यों को हमें बड़े बड़तन में निखाल देते हैं इसी के साथ मैंने थी फूर्थ कप जितनी सक्कर ली है यह बीस में डाल देते हैं इस चीज का आपको जरूर ध्यान रखना है जितनी हमने पत्यां ली है जैसे वजन मेंने 500 ग्राम पत्यां ली ह है यह मान करे वो दए को बड़े यह को किस तरह से मिक्स हम है क्योंकि इसके मिक्स करने का इस्ट्या होगाता है तो थोड़ी सबस्ताहिं पत्याब को जोचिते में इसे ह dem के इस तरह से मस लगे है कแ could सकर के काजन से जलदी से पतिय सौफटो जाती है अगिसी में डाल कि आपको करना है जेखे है इस बेला से सौफट बोर या देता है कर दोड़ा करके बिती से पतिय लोंगे एप प्रोडी सक्केर हात में ले ले यहां पर मैं आपको याद दिला देती हूं कि आपको माई रेसेपी कैसी लगती है निचे कोमें बॉक्स मेली के में जरू बताएं यदि आपको अच्छी लगती है ताप इसे लाइक करें अपने अपने फ्रेंज के साथ शेयर करें यदि अच्छी नहीं लगती है ताप इसल तीम लगाता है ज्यादा समेनी लगता हैं उसे आपको मिक्सी में पीस करके निक टैयर करने आप टहए थोड़ा हमान दस्ते कंद अंदे हलकालका कूड सकते इसका महीं पाउडर ना इबनाना ते इस तरह से बना करके त्यार ही इजते इस तरह से गुलाब की पत्यों को और सक अधिक्स करने के लिए हमने बौटल लिये सकते इस कोई आप साफ़ सुत्री काज की ऑच साफ दो ले explor談 छाए एपकने क्लीन होगी थो हमारा हम काफी दिरणों तक करापनी होता है आप सालबर भी आराम से इसे घर में रख करके एंजोई कर सकते हैं आप देख पा रहे हैं गुलकंद का कलर कितना सुंदर आया है कि फूल एकदम रेड कलर के होते हैं तो कलर बहुत ही अच्छा आता है इस तरह से पूरे गुलकंद को में इसमें डाल दिये अभी इसे हमें पकाने की जरूत नहीं है इसको डखन लगा करके हम दूप में रख देंगे आपके गर में अच्छी दूप आ रही है तो तो तीन से चार दिन में एक तम पर्फेक्ट बन के तियार हो जाता है यदि दूप कम आती है तो इसको बनने में साथ से आट दिन भी लग सकता है साथ आट दिन में पर्फेक्ट बन के तियार हो जाएगा उसके बाद में आप इसे यूज कर सकते है अब वी जो हमने दूना तरह के गुलकन बनाए है उसको यूज करके मैं आपको एक कोल्डिंग बनाना बताती हूं तो थोड़ा सा गुलकन इसके अंडर डालेंगे तो तो थोड़ा सा इंडर डाल देंगे तो तो अपने पसंद के इसाफ से कम जादा रख सकते हैं और करीब 15-20 बादाम लिए ब। फंद बादाम को इसमें डाल देते हैं मादाम को मैने बिगा के रख दिया था और इसके चिलके निकाल ली अच्छे कलर के लिए इसमें तो थोड़ा सा घुलाब का सरबद डाल देते हैं यह डाल ना ऑगि इसनों हूं घुलाब के दाल दे अब इसमें थोड़ा साम दूट डाल देंगे दकन लगा कर कि इसे पीस लेंगे अभी आप देख पारे बहुत ही अच्छा पिसके तयार हो गया है अभी इसे हम एक बावल में निकाल लेते हैं अभी इसमें थोड़ा बरफ डाल देख थंड़ा थंड़ा पीने में बहुत अब जाता है और गर्मियों के मुष्ण में काफी ठंड़ा देवता है और बच्चों की ग्रोथ के लिए भी सब्जा बहुत अच्छा होता है इस तरह से हमाय ठंड़ा घंड़ा गुलकंद का दूद बन करके तयार हो गया है वैसे तो इस गुलकंद के बहुत सारे बताएं फिर मिलते हैं ऐसे दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बाई एंड टेक केर